दोस्तों, बहुत ही इम्पोर्टेंट अपडेट्स आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने जा रही हूँ। जी हाँ, 53 जो फॉर्म्स है उनकी एडिशनल फ़ी को वेव ऑफ कर दिया गया है 31 जुलाई 2021 तक। इन केस अगर इनकी जो ड्यू डेट है, ये जो फॉर्म्स है इनकी ड्यू डेट है, रिलैक्सेशन तभी मिलेगी अगर ड्यू डेट फॉल कर रही है 1 अप्रैल 2021 से 31 मई 2021 तक। तो ये वेवर दिया गया है through circular number 6 and 7। These are the list of form providing waiver of additional fee. तो ये 53 फॉर्म्स है जिनके केस में ये वेवर दिया गया है। ये 53 फॉर्म्स आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे। अगर आपको ये चाहिए है लिस्ट तो आप मुझे बता दीजिएगा, मैं ये लिस्ट आपको सेंड कर दूंगी। तो ये 53 फॉर्म्स है जिनके केसेस में ये वेवर दिया गया है एमसीए के द्वारा, एडिशनल फ़ी का ये वेवर दे दिया गया है। सर्कुलर मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ, सर्कुलर नंबर 6 एंड 7। अब बात कर लेते हैं इनकम टैक्स से जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट निकल करके आ रहा है। आप सभी को पता है 1 से 6 जून के बीच जो आपका इनकम टैक्स पोर्टल है ना, वो बंद है, उसको बंद किया हुआ है क्योंकि सेवेंथ ऑफ जून से आपको नया पोर्टल दिखाई देगा। तो आपको वो अपनी जो ई फाइलिंग है वो उस नए पोर्टल पर ही करनी है। अब वहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट अपडेट निकल करके आ रहा है, यूँ कह लीजिए एक सरप्राइज़ आप सभी के लिए निकल करके आ रहा है। तो क्या है वो? Please ensure that you register, re register your valid DSC on the new e filing portal from June 7 onwards. तो यहाँ पे कहा गया है कि आप अपना जो डीएससी है उसको री रजिस्टर करिए नए इनकम टैक्स पोर्टल पर। जो अर्लियर आपका डीएससी रजिस्ट्रेशन था ओल्ड पोर्टल पर, it can not be migrated, वो नए पे ऑटोमेटिकली माइग्रेट नहीं होगा due to the security and technical reason. तो नए पोर्टल पर आपको अपने डीएससी री रजिस्टर करने होंगे। तो ये पहला अपडेट उस नए पोर्टल के लिए निकल करके आ रहा है। जैसे ही कोई फर्दर अपडेट्स हमारे साथ शेयर होंगे वो मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी। तब तक के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि कोई भी इम्पोर्टेंट अपडेट हम अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए।